पढ़ाई करने का मन बिल्कुल भी नहीं है। मैंने सोचा इस सीरीज के अंदर मैं क्या ही कर लूं, तो मेरे को तीन कंडीशंस दिख रही थी या तीन फ्यूचर दिख रहे हैं तुम्हारे। या तो सब्जेक्टिव पेपर होगा, या तो mcq बेस्ड पेपर होगा, या तो पेपर बिल्कुल नहीं होगा, सत्यानाश। तो भाई फिर भी पढ़ना तो पड़ेगा, मतलब कॉलेज वॉलेज करना है, प्रोफेशनल कोर्सेज वगैरह करना है। मैंने सोचा कि कुछ थोड़ा बहुत पढ़ा देता हूं, तुम्हारा वैसे भी कोई मन ऐसा खास रहता नहीं है, तो थोड़ा बहुत तुम्हारा मेरा इंटरेक्शन भी हो जाएगा और ये चैनल थोड़ा फ्रूटफुल सा लगने लगेगा। तो आज मैं तुम्हें ना स्टाफिंग का इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। अगर ये वीडियो लगे अच्छा तो चैनल को सब्सक्राइब, हाँ तुम ही बना लो, सब कर लो। मैं ये बोल रहा था कि अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक वाइक ठोक देना, तो ये सीरीज को कंटिन्यू करते रहेंगे कि पढ़ने का मन बिल्कुल भी नहीं है। वैसे अगर तुम्हें नहीं पता हो तो मैं बता दूं कि तुम्हारा भाई LIVE CLASSES भी लेता है, आ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है। मैंने चार पांच कैश फ्लो की जो क्लासेस है ना, जो लाइव ली हैं अभी, मतलब जो डेमो मैंने चालू किए थे, आ, वो क्लासेस के तुम्हें लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तुम एक बार जाके देखना कि कैसा लग रहा है और तुम्हारे लायक है या नहीं वो क्लासेस। और फिर अगर अच्छा लगे तो Commerce Baba ऐप पे जाके LIVE CLASSES में तुम एनरोल करा सकते हो। LIVE CLASSES कुछ ऐसा मिलेगा तुम्हें Commerce Baba ऐप पे, मैंने उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब मैं स्टाफिंग के बारे में सोच रहा था, मतलब वो जो एम्प्लॉय माइंडसेट वाला है ना, तो आज से तुम हो बैंक के एम्प्लॉय, और जो कहानी मैं बताने वाला हूं पूरी, वो तुम ये मान लेना कि क्लरिकल जॉब के लिए अपन ने अप्लाई किया है और तुम्हारी जॉब लगने वाली है, और उसी बेसिस पे आज अपन स्टाफिंग की कब्र खोदेंगे। स्टाफिंग का कोर एसेंस क्या है? देखो यार, अभी मैं तुमसे दो यहां पे सीक्रेट तौर पे बात करूंगा, रिक्रूटमेंट और ये ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। शुरुआत करते हैं बहुत बेसिक तरीके से। मैंने बोला था ना तुम बैंक जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो, तुमने बड़ी अच्छी पढ़ाई करके रखी है, तुम्हारा एग्जाम भी निकल गया है, तुमने इश्तेहार देखा कि एसबीआई में जॉब लगने वाली है लोगों की, तुम्हें पता चल गया तुम्हारा लंच और तुम्हारी छुट्टी पक्का है। उसके बाद तो तुमने बोला कि मैं तो अप्लाई करूंगा उस जॉब के लिए। तुमने दैनिक भास्कर उठाया, जो भी न्यूज़पेपर तुम्हारे आता है, नव भारत ले लो, उसमें तुमने रिक्रूटमेंट का देखा, मतलब इश्तेहार देखा, और तुमने जॉब के लिए अप्लाई किया। तो recruitment is nothing but inducing people to apply for the job. तुम्हें एक तरह से लालच दिया गया ताकि तुम जॉब के लिए अप्लाई करो, और तुमने जॉब के लिए अप्लाई भी किया, that is recruitment. फिर ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट क्या है, मतलब मैं ये भी समझाऊंगा, लेकिन पहले मुझे ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का मतलब बताओ, क्योंकि देखो तुम्हारी मेरी बात होना जरूरी है ना। तो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का पार्ट क्या हुआ? ट्रेनिंग का मतलब तुम्हें चीजें आती हैं बट तुम्हें बिजनेस के अकॉर्डिंग करना नहीं आता है। तुम बात समझ रहे हो, तुमने पूरी नॉलेज ले रखी है, थ्योरेटिकल नॉलेज है, इवन कुछ प्रैक्टिकल भी किए हुए, but you don't know how to apply that knowledge to the business जिसके अंदर तुम काम करने जा रहे हो। तो बिजनेस अपना मॉडल समझाने के लिए तुम्हें ट्रेन करता है, और ऐसे ही over the period of time तुम अपना विकास देखते हो, डेवलपमेंट देखते हो, क्योंकि तुम एक्सपीरियंस्ड होने लगते हो, तुम्हें चीजें ईजिली करना आने लगती हैं। And that is what the essence of staffing is. तभी मैंने इसको रोक के रखा था। It is all about putting people to job. चाहे ट्रेन कर रहे हो, जॉब के लिए पुट कर रहे हो सामने वाले को, ताकि वो अच्छे से काम कर सके, इसलिए ट्रेन कर दिया। अगर वो इंसान डेवलप्ड हो रहा है, एक्सपीरियंस्ड हो रहा है, तो भी वो अपना काम बहुत अच्छे से करेगा। मतलब स्टाफिंग का कोर एसेंस है पुटिंग पीपल टू जॉब। तुमने रिक्रूट भी क्यों किया? Putting people to job. लेकिन ये चीज पॉसिबल ही नहीं है अगर तुम्हें एज एन ऑर्गेनाइजेशन पता ही नहीं है कि ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग कैसे की जाती है, सी तुम्हें डिफरेंस पता होना चाहिए एज एन ऑर्गेनाइजेशन या बैंक कोई ले लो कि एक क्लरिकल वर्क के लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट को रखना चाहिए, कंपनी सेक्रेटरी को रखना चाहिए, चार्टर्ड फाइनेंशियल एनालिस्ट को रखना चाहिए, या एक सिंपल सा एग्जाम कराकर किसी और को रख लेना चाहिए। तूने कभी क्लरिकल दिया है? तूने दिए कहा, तू सीधे ही तो मेरे पास आ गया। तो मैंने तुम्हें दो एस्पेक्ट समझाए, एक हो गया रिक्रूटमेंट, दूसरा हो गया ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। बट क्या ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग पूरी वहीं के वहीं आके खत्म हो जाती है, मतलब जहां से स्टाफिंग चालू होता है? नहीं, देखो एक प्रमोशन भी बहुत बड़ा पार्ट है कि अगर आप किसी बिजनेस के अंदर काम कर रहे हो एज एन एम्प्लॉय तो आपका प्रमोशन भी उतना ज्यादा जरूरी है। साथ साथ में परफॉर्मेंस अप्रेजल, अगर आप अच्छा काम करते हो तो आपकी सैलरी हाइक की जाए, आपको पर्क्स दिए जाए, बेनिफिट्स दिए जाए, ये दो अलग से तुम्हें याद रखना है mcq बेस्ड के लिए तो स्पेशली, क्योंकि उसके अंदर ये चीजें पूछे जाने के ज्यादा चांसेस होते हैं। मतलब ये जो पहला इंट्रोडक्शन मैंने पढ़ा है ना, सब्जेक्टिव के लिए तो पढ़ा है नहीं, मैंने बेसिकली ऑब्जेक्टिव के लिए पढ़ा है, जिससे तुम अपनी तैयारी पूरी रख सकते हो। इंपॉर्टेंस की बात करूं अगर स्टाफिंग से रिलेटेड ना, तो थोड़ा डिटेल में सुनना कि यहां पे तुम्हें हो सकता है सब्जेक्टिव के लिए अगर तुम तैयारी कर रहे हो ना, अभी तक ये वीडियो सिर्फ सब्जेक्टिव के लिए देख रहे हो, तो ये पॉइंट तुम्हारे लिए बहुत मैटर कर जाएगा। ऑब्टेनिंग कंपिटेंट पर्सनल, कंपिटेंट का मतलब अलग होता है, पर्सनल का मतलब अलग होता है। और भाई को ये चीज बहुत लेट समझ में आई थी, मतलब जब मैंने पढ़ाना चालू किया तब समझ में आया। 12th तो भाई ने ऐसे ही ऐसे दे दिया था। कंपिटेंट का मतलब समझो, having necessary ability, knowledge and skill to do something. तभी बोलते हैं, जब मैंने क्लरिकल का तुम्हें एग्जांपल दिया ना, वो माइंडसेट बिठाना चाहता हूं मैं तुम्हारा। क्लरिकल का अगर तुम एग्जाम दे रहे हो तो दिक्कत क्या हो रही है कि क्लरिकल में बहुत बेसिक नॉलेज चाहिए, तभी exams होते ईजी होते हैं कंपैरेटिवली। टफ क्यों लगते हैं? बिकॉज बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं इसलिए। लेकिन जैसे जैसे हायरार्की में बढ़ते जाओगे ना, ऊपर अच्छी पोजीशंस के लिए एग्जाम दोगे, चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गया, कंपनी सेक्रेटरीज हो गया, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट हो गया, उसके exams उतने ही ज्यादा टफ और उतने ही लंबे होते चले जाएंगे। You have to have a course of like 3 to 5 years का कोर्स तुम्हें करना पड़ेगा। तो कंपिटेंट पर्सनल के लिए ही हम ये स्टाफिंग का पूरा प्रोसीजर करते हैं। पर्सनल कौन हो गया? People employed in an organisation और engaged in any organised undertaking. मतलब पर्सनल वो हो गए जो प्रोफेशनल जिन्हें हम कहते हैं, जिनको काम करना आता है, जिनको पता है कि क्या काम करना है। तो हमें वो कंपिटेंट पर्सनल चाहिए जो कि काम को कम से कम टाइम में मिनिमल से मिनिमल कॉस्ट के अंदर कर सकें। वैसे, आ, टीसीएस के भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, वो जो कॉल सेंटर शुरुआत में चलते थे ना, वहां पे 12th पास को लिया जाता था सर। चलो बात करते हैं हाई परफॉर्मेंस की। ऑब्वियसली स्टाफिंग अगर तुम करोगे, बोला था ना ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग अगर तुम करोगे, जितने भी लोग तुम्हारे बिजनेस के अंदर काम कर रहे हैं या बैंकिंग में काम कर रहे हैं वो हाई परफॉर्मेंस वाले होंगे। एक बैंक के अंदर एक क्लर्क से क्या मांगा जाता है? डेटा एंट्री कर लो प्रॉपरली, उसमें गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, बस इतना ध्यान रख लो। हाई परफॉर्मेंस है तो उस हिसाब से उसकी नॉलेज टेस्ट की जाती है। तो with great staff and HR comes great performance, ये तरीके से याद रखो। अगर तुम्हारे पास अच्छा एचआर है, अच्छा स्टाफ है, तुम्हारी परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगी, बिकॉज वो काम करने वाले तुम्हारे पास प्रोफेशनल्स हैं, वो सीख के आए हैं, उनको मालूम है काम क्या करना है। और याद रखना, इससे ऑर्गेनाइजेशन की, पर्सनल लेवल पे एम्प्लॉइज की कंटिन्यूस ग्रोथ देखने को मिलेगी। प्लीज ये चीज याद रखना, इसके अंदर I am not just talking about individual organisation, इसके अंदर हम ऑर्गेनाइजेशन की भी बात कर रहे हैं, इसके अंदर हम एम्प्लॉइज की भी बात कर रहे हैं। तो दोनों को तुम्हें ध्यान में रख के चलना पड़ेगा। When it comes to growth, employees भी ग्रो हो रहे हैं, साथ-साथ में ऑर्गेनाइजेशन की भी ग्रोथ है, और वो भी कंसिस्टेंट बेसिस पे, because दोनों मिलके काम कर रहे हैं यहाँ पे। आ, तो मेरे भाइयों, मेरे से ना रिसोर्सेज की स्पेलिंग में थोड़ी सी गलती हो गई थी, तो भाई ने यहाँ पे सुधार दिया है। Optimum utilization of human resource. देखो यार, स्टाफिंग जो है ना वो एक ही चीज पे बेस्ड है कि जो भी लोग बिजनेस के अंदर एंटर हो रहे हैं काम करने के लिए, एम्प्लॉयज स्पेशली, उनका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनको तुमने दो काम दिए, वो दो घंटे करके बैठ गए, उसके बाद वो फ्री बैठे हुए हैं। तुम्हें इस तरह से उनकी एनर्जी को चैनलाइज करना है कि उनके पास ऑन अ रेगुलर बेसिस काम रहे। मैं बहुत यूनिक बात बता रहा हूं जो तुमने पहले नहीं सुनी होगी। Optimum utilization of human resource का थोड़ा सा दूसरा पर्सपेक्टिव समझो। Hire only when you have a specific task needed for a specific person on a regular basis. तीन चार छह घंटे का काम निकल आया, उसके लिए किसी को तुम हायर नहीं करोगे रेगुलर बेसिस पे। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन सिंपल सी बात कहता है, if you are hiring someone, उसको एंगेज रखो कंसिस्टेंट बेसिस पे। अगर वो नहीं रखोगे तो वो वैसे ही लेजी हो जाएगा और तुम वो रिजल्ट नहीं निकाल सकते जो तुमने सोच के उसको हायर किया था। सो यहां पे भी यही बोला गया, human resource is in abundance in a country. आप किसी भी कंट्री, इवन इंडिया जैसी कंट्री में देख लो तो भैया ह्यूमन रिसोर्स भयंकर है। Staffing makes sure proper utilization of HR is being done. Staffing के थ्रू यह देखा जाता है कि उस भयंकर रिसोर्स जो तुम्हारे पास अवेलेबल है उसमें से पहले तो लिमिटेड रिसोर्स अपने बिजनेस के अंदर लेके आओ, एट द सेम टाइम जितना रिसोर्स आ रहा है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन करो, उनको एंगेज रखो। वैसे ये जो अंडर और ओवर यूटिलाइजेशन वाला सिस्टम है ना, अपने इंडिया में बहुत देखने को मिलता है। अपने इंडिया में जनरली ओवर यूटिलाइजेशन है और कहीं कहीं पे इवन जो टॉप लेवल पे बैठे हुए हैं उनका अंडर यूटिलाइजेशन है। मतलब टॉप लेवल पे जितना जाते जाओगे उतना काम कम देखने को मिलेगा और जितना नीचे आते जाओगे उतना ओवर यूटिलाइज्ड है। मतलब वो अगर तुम किसी को देख रहे हो कि वो बारह घंटे काम कर रहा है तो फिर समझ जाओ कि वो ओवर यूटिलाइजेशन में, मतलब वो तो कोई फिर है ही नहीं, किसी का काम कोई और करता है। That's why I hate corporate. Yes. अब क्योंकि तुम्हें सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों को समझ के चलना है, इसलिए मैंने यहां पे इंप्रूव जॉब सेटिस्फेक्शन को दो धारी तलवार लिखा हुआ है कि स्टाफिंग एक दो धारी तलवार है। कैसे? अगर स्टाफिंग प्रॉपर की तो आपके बिजनेस को फायदा है, because वो बंदा करना जानता है जो आप उससे करवाना चाहते हो, नंबर वन ये। दूसरा, जो आ रहा है आपके बिजनेस के अंदर काम करने के लिए, अगर आपने उसको प्रॉपर वर्क में लगाया जिसके लिए वो केपेबल है, तो ऑटोमेटिकली उसका जॉब सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा। It is equally important to understand the needs of the workforce. मतलब आप ये नहीं कर सकते कि सिर्फ अपना काम निकलवा रहे हो और काम आपका हो गया है, नहीं, आपको बैलेंस आउट करना पड़ेगा। अगर आपने सामने वाले को रखा हुआ है, आप उससे काम निकलवाओ, कोई मना नहीं कर रहा है, लेकिन उसका भी जॉब सेटिस्फेक्शन होना चाहिए कि जो उसको काम अच्छा लगता है आप उससे वही करवा रहे हो। मैं इस वीडियो को बड़ा नहीं बनाना चाहता था, इसलिए मैंने छोटा सा रखा है। ये वाला पार्ट जो है ये मैं तुम लोगों को नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगा। अगर तुम्हें ये सीरीज अच्छी लगे तो बताना, तभी मैं इस सीरीज को कंटिन्यू रखूंगा। पढ़ने का मन बिल्कुल भी नहीं है, मैं समझता हूं, तभी मैं इतने छोटे-छोटे वीडियोस बना के तुम्हें अगर थोड़ा बहुत भी बताते रहूं, इतना सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव के लिए कर लो, इवन हेल्प पेपर ना हो तो भी कर लो, तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा। तो तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।